CBSE board class tenth का अगर तुम बालक एग्जाम देने जा रहे हो तो यार इस क्वेश्चंस को बिल्कुल नहीं छोड़ना। इस टाइप के क्वेश्चन से कैसे डील करते हैं, क्या अप्रोच होता है, वो ज़रूर सीख लेना, क्योंकि Quadraticequation का ये ट्रेंडिंग क्वेश्चन है, यानी कि आजकल बोर्ड ऐसा ही क्वेश्चन तुमसे पूछ रहा है। क्वेश्चन में ये था कि अगर x square minus two x plus a square minus b square is equal to zero, then x क्या होगा, ये तुम्हें बालक बताना था। और बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बस अप्रोच जानना है इसका कि अप्रोच क्या होना चाहिए, सोचते कैसे हैं इस क्वेश्चन में। जो यहाँ पर बालक कांस्टेंट टर्म है, यानी कि जिसमें x नहीं है, देखो इसमें x है, इसमें भी x है, ये इंडिपेंडेंट ऑफ x है, मतलब इसमें x नहीं है। इस टर्म को बालक यहाँ पर तुम पहले फैक्टराइज कर दो और इसका लीनियर फैक्टर निकाल लो। यानी कि पहला स्टेप में हम लोग x square minus two x है ना प्लस ए प्लस बी और ए माइनस बी, इसको ऐसे लिख सकते हैं बालक, इसको ऐसे ब्रेक करके लिख दिए है ना, इसका लीनियर फैक्टर निकाल लिए फैक्टराइज करके। फॉर्मूला तो तुम जानते ही हो, a square minus b square is equal to a plus b into a minus b. अब ध्यान से सुनना, एक्स का जो कोफिशिएंट है, एक्स का जो वाला कोफिशिएंट है उसको इस तरीके से लिखना है, एक्स के कोफिशिएंट को बालक इस तरीके से लिखना है कि यहाँ पर इसका यूज आ जाए, है ना, यहाँ लिखने में इसका यूज आ जाए और साथ साथ इसका वैल्यू भी ना बदले। कहने का मतलब ये है कि x के पहले माइनस टू ए है, माइनस टू ए ही रहना चाहिए, वैल्यू नहीं चेंज करना चाहिए, बट यूज हमें इसका करना है। तो कैसे लिख सकते हैं, ध्यान से सुनना। एक्स स्क्वायर, यहाँ पर देखो a को रखना है ना, तो हम लोग यहाँ पर बालक माइनस करके a प्लस बी कर ले, है ना, और फिर यहाँ पर बालक अगर माइनस ए माइनस बी कर ले, है ना, और यहाँ पर बालक ब्रैकेट में x लगा ले। अभी अगर देखें तो a और a बालक कैंसिल हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा। हमें x के पहले a चाहिए तो यहाँ प्लस लगा लिया जाए। अब देखो ध्यान से, a plus a two a हो गया, b माइनस बी कैंसिल होकर जीरो हो गया, b तो हट जाएगा, a plus a two a और बाहर माइनस है तो माइनस टू ए एक्स हो जाएगा, है ना। यानी कि इसको तुम सॉल्व करो पूरा तो बालक माइनस टू ए आ जाएगा। और तुम अगर ध्यान से देखो तो हम लोग इसका यूज भी कर लिए, a plus b a minus b का यूज भी कर लिए, और लास्ट में हम लोग a प्लस बी और a माइनस बी को एज इट इज इस तरीके से लिख लेंगे। कोई दिक्कत है तो बता दो। समझ गए हो क्या किए हम? X के बगल में फिर से रिपीट कर देते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। X के बगल में बालक, x के बगल में बालक हम लोग इसका यूज करके लिखेंगे, बट इसका वैल्यू नहीं बदलना चाहिए, x का जो कोफिशिएंट है वही रहना चाहिए। X का कोफिशिएंट है माइनस टू ए, अभी भी इसको सॉल्व करोगे तो माइनस टू ए ही आ जाएगा, है ना। A plus a two a हो गया, b माइनस बी कैंसिल होकर के और यहाँ माइनस है तो माइनस टू ए एक्स। बात क्लियर है। अब इस ब्रैकेट को ओपन कर दिया जाए, यानी कि एक्स स्क्वायर, देखो minus a plus b into x minus a plus b x हो जाएगा, है ना। फिर देखो minus plus minus minus a minus b x हो जाएगा। ब्रैकेट को ओपन करोगे तो ये एक्स यहाँ आएगा और यहाँ आएगा और साथ साथ माइनस के साथ मल्टीप्लाई होके ऐसा हो जाएगा, और प्लस यहाँ पर बालक ए प्लस बी और a minus b is equal to zero. इस स्टेप में भी आई होप बालक तुमको दिक्कत कहीं नहीं होगा। अब कॉमन ले लिया जाए, देखो इसमें कॉमन अपने पास x है, x अगर कॉमन है ना तो यहाँ से x minus a plus b आ गया, है ना।
और यहाँ से बालक अगर हम लोग minus a minus b common ले ले, देखो इन दोनों टर्म में ए माइनस बी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो कॉमन निकाल लेंगे। माइनस ए माइनस बी अगर कॉमन ले लिया जाए तो यहाँ से बालक एक्स और यहाँ पर माइनस होगा ताकि माइनस माइनस प्लस आ जाए, और यहाँ पर बालक ए प्लस बी आ जाएगा is equal to zero. Again we have बालक x minus a plus b is a common, x minus a plus b यहाँ भी है, x minus a plus b यहाँ भी है, तो इसको हम लोग कॉमन निकाल सकते हैं। कोई दिक्कत? इसको हम लोग कॉमन निकाले, कॉमन निकालते ही बच गया अपने पास x minus a minus b, है ना, इज इक्वल टू जीरो। अब हमसे x का वैल्यू पूछा है, यहाँ से तुम Quadratic को सॉल्व करना जानते ही हो, वन बाई वन दोनों को क्या करेंगे, जीरो से इक्वेट कर लेंगे। अगर ये जीरो है, देखो अगर ये जीरो है, लिखोगे if x minus a plus b is equal to zero, है ना, then x is equal to बालक a प्लस बी हो जाएगा। ये पूरा उस साइड जाएगा तो ये माइनस में था, इधर उस साइड गया तो प्लस में, यानी कि x का एक वैल्यू a प्लस बी हो जाएगा। और दूसरा if x minus x minus a minus b is equal to zero, तो x का वैल्यू आ जाएगा बालक a माइनस बी, यानी कि x का जो दो वैल्यू हमें फाइंड करना था, Quadratic था यार, Quadratic था ना, तो Quadratic था तो दो वैल्यू आना था, तो एक वैल्यू आ गया ए प्लस बी और एक वैल्यू आ गया बालक x का ए माइनस बी। बात क्लियर है? इस टाइप का और भी क्वेश्चन जो तुम अपने आर डी शर्मा और आर एस अग्रवाल को सॉल्व कर रहे होते हो, तुम्हें दिक्कत होता है, उस क्वेश्चंस को सर्च करो, चांसेस है कि इस चैनल पर वो अपलोड होगा, क्योंकि सारे डिफिकल्ट क्वेश्चंस को वन बाई वन हम अपलोड करते जा रहे हैं। मिलते हैं बालक हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, बाय।